इतिहास में ऐसा क्या हुआ कि पश्चिम बंगाल या हम आसाम में ही shakti puja देखते हैं?
लिटरली एवरीबडी थिंक्स कि मेरी ही प्रदेश में मनाई जाती है navratri, बाकी जगह तो नहीं होती।
हम्म।
अगर आप बोलेंगे कि बंगाल में बहुत होती है तो गुजरात में क्या कम होती है? गुजरात का तो garba इतना फेमस है। मुंबई है, मुंबा देवी के नाम पे है, कलकत्ता काली कत्ता you know काली के नाम पे है।
हम्म, मुंबा देवी पे। हम्म।
ऑलमोस्ट हर प्रॉस्परस शहर देवी के नाम पे है और इनमें से कोई भी शक्तिपीठ नहीं था। आदि शंकराचार्य ने एक स्तोत्र लिखा है जिसमें 18 शक्तिपीठों का वर्णन है। तो अगर आप इन दोनों मानचित्रों को इकट्ठा कर देते हैं तो पूरा भारत देवीमय है।
जी, अच्छा। अभी जैसे कि त्योहार चल रहा है, इसमें सबसे प्रामाणिक विधि क्या है देवी पूजा की?
चार पांच त्योहार हैं जो रात को होते हैं, जो रात्रियां स्पेशल हैं, जिसमें शिवरात्रि आती है, कृष्ण जन्माष्टमी आती है, होलिका दहन आता है और navratri.
हम्म, शिवरात्रि। हम्म, हम्म।
तो हम मिट्टी से देवी की मूर्ति बनाते हैं, नौ दिन तक उसकी पूजा करते हैं और दसवें दिन उसका विसर्जन करते हैं। तो ये एक कॉस्मिक साइकिल का रिक्रिएशन है।
हम चाहेंगे कि ललिता सहस्रनाम पे बात करें। दुर्गा सप्तशती पे तो बात आपने बहुत से प्लेटफॉर्म पे की है।
जी जी। सहस्त्र नामों में क्या होता है, या 108 नाम या सहस्त्र नाम जब भी होते हैं तो उसमें एक संक्षिप्त में, लाइक कोडेड फॉर्म में उस देवता की पूरी कथा आ जाती है।
हम्म।
आधे से ज़्यादा ब्रह्मांड पुराण उन्हीं का आख्यान है। उसमें श्री चक्र की संरचना है पूरी, उनकी जो पूरी सेना है वो एक चक्र के रूप में है, उनका जो रथ है उसे चक्रराज कहते हैं और श्री चक्र को भी चक्रराज कहा जाता है।
पता नहीं आप ये कैसे परसीव करेंगी, क्योंकि अभी सोशल मीडिया पे बहुत जगह मैं देखता हूँ कुंडलिनी जग जग रही है तो वो उछलने लगते हैं, तो फिर वो मुझे समझ नहीं आता है कि क्या बातें हैं।
ऐसा माना जाता है कि शक्ति है वो मूलाधार में रहती हैं, शिव जो हैं वो सहस्त्रार में रहते हैं। तो जो जर्नी पर जाने की, कुंडलिनी की जो जर्नी है वो देवी की जर्नी है टू मीट शिवा। और जिनकी कुंडलिनी जागृत होगी वो सोशल मीडिया पे शायद हमें नहीं मिलेंगे।
हम्म, हम्म। ग्रंथों को पढ़ कैसे पढ़ा जाए या
आ, पढ़ने के बारे में तैत्तिरीय उपनिषद कहता है।
साथियों, आप सभी का striking thoughts show पर स्वागत है और ये हमारा पहला सिंगल podcast है। हम अभी तक डबल गेस्ट के साथ podcast करते थे, ऐसे विषय चुनते थे जिन पर हम कॉन्ट्रास्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू जाने, जिससे कि हमें उस विषय की सच्चाई के बारे में पता चले। लेकिन ऐसे भी कई विषय होते हैं जिन पे हमें कॉन्ट्रास्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू की जगह इन डेप्थ नॉलेज चाहिए होती है। और आप लोगों ने भी लगातार आग्रह किया कि सिंगल podcast भी किए जाएं जहां हम उस विद्वान के जो कार्य हैं और जो उनका अनुभव है उसको भी समझ सके। और साथियों, navratri का त्यौहार प्रारंभ हो चुका है। आप सभी को navratri की हार्दिक शुभकामनाएं। और इससे ज्यादा पवित्र समय नहीं हो सकता एक नई सीरीज को प्रारंभ करने के लिए, और वो भी ऐसी सीरीज जिसमें हम देवी माँ पर, शाक्त धर्म पर और तंत्र पर बात करें। और साथियों, देवी माँ पर बात करनी हो इसलिए हमने बुलाया है none other than Anuradha Goyal ji को। Anuradha Goyal जी को परिचय की आवश्यकता नहीं है। वो दो हज़ार से ही इंडी टेल्स नाम के एक ब्लॉग को लिखती हैं, जो कि भारत का प्रमुख बाइलिंगुअल ट्रैवल ब्लॉग है। और उस ब्लॉग में आप जाएंगे तो बहुत ढेर सारी आपको फोटोज, वीडियोज और आर्टिकल्स मिलेंगे। वो देश भर में घूम घूम कर कई मंदिरों का अध्ययन की हैं, शोध करती हैं। उनकी जो नॉलेज है वो केवल किताबी नहीं है, वो उस जगह पर जाकर रिसर्च करके अपने पूरे नॉलेज सिस्टम को बिल्ड किया है। साथ में साथियों, अनुराधा जी ने 700 से ज़्यादा पुस्तकों का रिव्यू किया है, जिसके कारण उन्हें लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड से भी सम्मानित किया गया है। वो सच में एक मल्टी टैलेंटेड स्कॉलर हैं। आज जब वो हमारे साथ जुड़ रही हैं तो न केवल हमने उनसे देवी पूजा की जो सांस्कृतिक विरासत है कि पूरे भारत में देवी पूजा किस प्रकार से होती है, कौन सी प्रामाणिक विधियां हैं, तंत्र क्या है, चक्र और कुंडलिनी की जब बात होती है तो उसके पीछे की सच्चाई क्या है, और जो जगत गुरु आदि शंकराचार्य जी थे जो अद्वैत से प्रारंभ करते हैं और अंत में जाकर उपासना मार्ग में भी रचना करते हैं, तो उनकी देवी भक्ति कैसे आती है, ये सब कुछ हमने अनुराधा जी से समझा है। तो ये एपिसोड बहुत ज्ञानवर्धक होने के साथ साथ बहुत रुचिकर भी है और ये बहुत पवित्र समय पर भी है जब आपको देवी माँ के वास्तविक स्वरूप और उनकी वास्तविक पूजा के बारे में पता चलेगा। और साथ में साथियों, इस पवित्र समय पर हमारे Shikshanam App पर, जहां पर हम उपनिषदों को, दर्शनों को, संस्कृत भाषा को सिखाते हैं, हम वहां पर navratri उत्सव मना रहे हैं, जिसमें आपको प्रत्येक कोर्स पर 30% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया जा रहा है। यदि आप DURGA30 इस कूपन कोड को प्रयोग में लाएंगे तो आपको प्रत्येक कोर्स पर यह डिस्काउंट मिल जाएगा। तो मैं आप सभी से आग्रह करूंगा कि इस पावन समय में हिंदू दर्शनों, उपनिषदों और संस्कृत भाषा से जुड़े, और अगर हो पाए तो आप कश्मीरी शैव दर्शन को जरूर पढ़ें और योग दर्शन को। ये ऐसे दर्शन हैं जो आपको तंत्र के बहुत समीप ले जाएंगे। और साथियों, striking thoughts show को भी सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इस एपिसोड की जितनी इंपॉर्टेंट बातें होंगी, जो डीप इंसाइट्स होंगी, वो हम वहां पर भी शेयर करते हैं। अब साथियों, बिना किसी विलंब के आज के podcast को प्रारंभ करते हैं। अनुराधा जी, आपका striking thoughts show पर स्वागत है और माता रानी के दिनों में आपसे मिलकर देवी माँ पर चर्चा मैं कर पा रहा हूँ, ये मेरा सौभाग्य है और आपका हमारी पूरी टीम स्वागत करती है। कुछ प्रश्न हैं <laughs> जो आ, मैं भी पिछले कुछ कई सालों से या फिर जब से मैंने चैनल बनाया है उसके बाद से मैंने देवी माँ पर, देवी शाक्त धर्म पर कुछ वीडियोस की हैं।
जी।
हम अपनी रिसर्च करते हैं, लेकिन आपका इस फील्ड में खुद का रिसर्च है और आप कई मंदिरों में गई हैं, आपके पर्सनल एक्सपीरियंसेस भी हैं।
जी, जी, जी।
मेरा पहला प्रश्न तो आपसे यही है कि जब माता रानी की पूजा की बात आती है और जब नवदुर्गा आती हैं तो हम देखते हैं कि चाहे वो पश्चिम बंगाल हो, कोलकाता हो, बहुत अच्छे से वहाँ पर माँ की पूजा होती है। सबसे ज़्यादा माँ की, वैसे मेरे शहर में भी होती है, अयोध्या में भी पंडाल लगते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन मैं जो देखता हूँ कि जो पश्चिम बंगाल और आसाम में माँ की पूजा होती है, माँ के जो तीर्थ स्थल हैं, जो उनकी मान्यताएं हैं, बहुत ज़्यादा गहरी मान्यताएं हैं। तो क्या इतिहास में ऐसा क्या हुआ कि पश्चिम बंगाल या हम आसाम में ही बहुत ज़्यादा माँ की शक्ति या shakti puja देखते हैं?
जी, सबसे पहले तो आपको और आपके दर्शकों को बहुत बहुत नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद मुझे यहाँ बुलाने के लिए और देवी माँ पे बात करने के लिए। तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि सिर्फ पश्चिम बंगाल और आसाम में, वो डेफिनेटली शक्ति वर्शिप के गढ़ कहे जा सकते हैं, जहाँ पर एक बहुत विजुअल फॉर्म में हमें वहाँ देखने को मिलता है।
हाँ, हाँ। हम्म।
स्पेशली कलकत्ता की durga puja बहुत फेमस हो गई है।
हम्म, बहुत फेमस।
आ, और आसाम में कामाख्या पीठ है जो शायद सबसे प्राचीनतम शक्तिपीठ जो अभी तक है वो चल रहा है। लेकिन अगर हम देवी मंदिरों और शक्तिपीठों की बात करें तो उसकी कथा जाती है सती की कथा पे कि जब सती जो भगवान शिव की पहली पत्नी थी आ, उन और दक्ष प्रजापति की पुत्री थी तो दक्ष प्रजापति और शिव जी की किसी कारणवश नहीं बनती थी।
अच्छा।
आ, वो नहीं चाहते थे कि सती शिव जी से विवाह करें, लेकिन उन्होंने किया।
शिव जी से। हम्म।
तो एक बार दक्ष प्रजापति ने एक यज्ञ रखा जिसमें उन्होंने भगवान शिव को नहीं बुलाया और आ, सती को ऑब्वियसली बुरा लगा क्योंकि वो ना ना सिर्फ देव हैं बल्कि एक दामाद भी हैं जिनका अधिकार बनता है ससुर के यहाँ अगर कुछ भी यज्ञ है तो उसमें जाने का।
जी। हम्म। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
तो उस समय सती ने आत्मदहन किया था उसी दक्ष यज्ञ में और जिस जब शिव जी ने उनका शरीर उठाकर तांडव करना शुरू किया था तब विष्णु जी ने आ, सती के शरीर के टुकड़े किए थे अपने सुदर्शन चक्र से और जहाँ जहाँ वो उनके शरीर के अंग गिरे थे वो शक्तिपीठ बन गए। तो जैसे आप नैना देवी जाएंगे तो वहाँ उनकी आंखें गिरी थी, कहीं उनकी कलाई गिरी थी, कहीं उनकी नाभि गिरी थी, कहीं कुछ गिरा था। कामाख्या में उनकी योनि गिरी थी, तो इसलिए वो योनि पीठ है।
अच्छा। हम्म।
तो अलग अलग ग्रंथों में हमें अलग अलग संख्या मिलती है, कहीं इक्यावन शक्तिपीठ मिलते हैं, कहीं एक सौ आठ शक्तिपीठ मिलते हैं। आदि शंकराचार्य ने एक स्तोत्र लिखा है जिसमें अठारह शक्तिपीठों का वर्णन है।
जी।
और जब आप इस शक्तिपीठ को भारत के अखंड भारत के नक्शे पे देखते हैं, मानचित्र पे देखते हैं, तो आपको पूरे भारत में आ, आ, उनका एक फुटप्रिंट मिलता है देवी। तो आपको एक तरह से ऐसा लगता है कि पूरी भारत भूमि ही सती का शरीर है।
शरीर।
और दूसरा, मैंने एक करीब पाँच छः साल पहले जब मेरी अपनी जर्नी शुरू हुई शक्ति दर्शन की तरफ या शाक्त पूजा की तरफ, तो उसके बिगिनिंग में मैं एक ट्रैवलर थी, ट्रैवल ब्लॉगिंग करती थी, बहुत सारे जगह जाती थी।
हम्म।
तो मुझे याद है कि मैं मैंगलोर में मंगला देवी के मंदिर में थी, तो वहाँ मुझे पता चला कि मैंगलोर का नाम मंगला देवी के नाम पे है। मंगला उरु, उरु इन कन्नड़ा मीन्स घर, तो मंगला देवी का घर से मैंगलोर बना।
अच्छा। हम्म।
तो जैसे जो जो भी व्यक्ति मुझे इस बारे में बता रहे थे तो मुझे सडनली ध्यान आया कि मैं चंडीगढ़ में पली बड़ी हूँ जो चंडी देवी के नाम पे है।
जी।
और ऐसे बात शुरू हुई और फिर मुझे काफ़ी शहर लाइक बॉम्बे है, मुंबई है, मुंबा देवी के नाम पे है, कलकत्ता काली कत्ता you know काली के नाम पे है, दिल्ली का भी नाम किसी ज़माने में योगिनीपुरा हुआ करता था, यहाँ बहुत से योगिनी मंदिर थे, तो एक इसका प्राचीन नाम योगिनीपुरा था।
हम्म, मुंबा देवी पे। हम्म। जी।
तो मैंने ऐसे ही अपने ट्विटर हैंडल पे और अपने सोशल मीडिया पे ये डाल दिया कि आ, ये मुझे ये दस नाम पता हैं of cities which are named after Devi, do you know of more?
hmm hmm.
And within a day or so I had a list of fifty plus cities and none of these are Shakti Peeths
जो माता के नाम पर शहर है।
जो माता के नाम पर हैं। हाँ, हमें पता नहीं है। जैसे अम्बाला है, वो अम्बा देवी के नाम पे है, जींद है जयंती देवी के नाम पे है, और बहुत से ऐसे मुझे जैसे कोलार है एक जगह, जो कोलार गोल्ड फील्ड जिनको कहते हैं, कोलार अम्मा है।
हम्म। हम्म।
ऑलमोस्ट हर प्रॉस्परस शहर देवी के नाम पे है और इनमें से कोई भी शक्तिपीठ नहीं था, वो अलग हैं। तो अगर आप इन दोनों मानचित्रों को इकट्ठा कर देते हैं तो पूरा भारत देवीमय है।
अच्छा।
ऐसा लगता है कि पूरा भारत में देवी की पूजा होती थी। और अगर हम आर्कियोलॉजिकली बात करते हैं तो जो हमें सिंधु सरस्वती सभ्यता के अवशेष मिले हैं उसमें सबसे ज़्यादा हमें मातृका मूर्तियाँ ही मिलती हैं, जो अर्लीएस्ट एविडेंस हैं शक्ति वर्शिप का। तो आ,
मातृका मूर्तियाँ मतलब देवी की मूर्तियाँ, माता के रूप में।
माता के रूप में, माता के रूप में female females but as mothers, they are shown with children,
हम्म, female। हाँ, वो अच्छा, चाहे वो गर्भ दिखाया जाएगा या फिर चिल्ड्रन।
या बच्चे के साथ दिखाया जाएगा।
अच्छा।
अभी भी जैसे आप सप्त मातृकाओं की मूर्तियां देखते हैं जो हमको बहुत जगह हर ऑलमोस्ट पूरे भारत में मिल जाती हैं, तो उसमें वो मातृका बच्चे के साथ दिखाई जाती हैं बहुत बार।
हम्म हम्म।
They are holding a child in some form and shape.
hmm हम्म।
तो मदर एंड चाइल्ड जिसको बोला जाएगा, ऐसी मूर्तियाँ हमें मिलती हैं। तो शक्ति वर्शिप एक तो सबसे प्राचीन वर्शिप का फॉर्म है मेरे हिसाब से, नॉट जस्ट इंडिया में, इंडिया के बाहर भी। वहाँ ख़त्म हो गया है, इंडिया में अभी भी है।
हम्म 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 हम्म।
आ, फिर आ, करीब तीन दो तीन साल पहले मुझे डॉक्टर बिबेक देबरॉय के साथ एक पुस्तक एडिट करने का सौभाग्य मिला, जिसको हमने नाम दिया Navratri when Devi comes home.
अच्छा।
तो वहाँ पर हमने भारत के सोलह क्षेत्रों में नवरात्रि कैसे मनाई जाती है उसको डॉक्यूमेंट किया। इन सोलह क्षेत्रों में नेपाल भी एक क्षेत्र है।
जी।
आ, और इसमें हमने भारत के विभिन्न क्षेत्रों में प्रैक्टिसिंग लोगों को इनवाइट किया एक ऐसे लिखने के लिए कि उनके क्षेत्र में नवरात्रि कैसे मनाई जाती है। और इंसिडेंटली पिछले हफ्ते ही मैंने एक विमेंस कॉलेज में बैंगलोर में एक लेक्चर दिया ऑन नवरात्रि। तो लिटरली एवरीबडी थिंक्स कि मेरी ही प्रदेश में मनाई जाती है नवरात्रि, बाकी जगह तो नहीं होती, ये हमारा ही फेस्टिवल है। But this is a very good example of India में जिसको मैं डाइवर्सिटी इन यूनिटी कहती हूँ, not unity in not unity in diversity but diversity in unity, कि कोर पे हम एक हैं, कोर पे हम उन्हीं तिथियों पे नवरात्रि मनाते हैं भारत भर में, उसी देवता की पूजा करते हैं।
Unity hmm, hmm. यूनिटी।
हर हर नवरात्रि में हम देवी की पूजा करते हैं किसी फॉर्म एंड शेप में, लेकिन वो कैसे करते हैं उसमें थोड़ा बहुत अंतर है।
हम्म, हम्म। हम्म।
ठीक है, सब जगह रात को पूजा होती है क्योंकि रात्रि है, इस नव त्योहार के नाम में ही नवरात्रि है।
नवरात्रि।
चार पांच त्योहार हैं जो रात को होते हैं, जो रात्रियां स्पेशल हैं, इसमें शिवरात्रि आती है, कृष्ण जन्माष्टमी आती है, होलिका दहन आता है और नवरात्रि, ये दिवाली।
हम्म। शिवरात्रि। हम्म। हम्म। दिवाली, कार्तिक अमावस्या।
हाँ, तो ये चार पांच जो हैं जिसमें रात को सेलिब्रेशन होती है, तो नवरात्रि में भी रात को होती है। और लेकिन भारत का कोई क्षेत्र ऐसा नहीं है जहाँ नवरात्रि नहीं मनाई जाती, और फरवर में थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है।
हम्म।
अगर आप बोलेंगे कि बंगाल में बहुत होती है तो गुजरात में क्या कम होती है? गुजरात का तो garba इतना फेमस है।
बहुत।
garba क्या है?
हम्म।
garba गर्भ का मतलब है। गर्भ मतलब उसको एक मिट्टी के बर्तन में जिसमें छेद रहते हैं उसमें दिया जला के उसमें देवी का आवाहन किया जाता है, और उस गर्भा के अराउंड देवी को प्रसन्न करने के लिए देवी की स्तुतियां गाई जाती हैं। दैट इज़ garba.
अच्छा।
वो कल्चरल फेस्टिवल नहीं है, वो नवरात्रि की सेलिब्रेशन है, इसीलिए वो रात को नृत्य उत्सव होता है। अगर आपने देवी महात्म्य सॉरी देवी भागवत पुराण पढ़ा है तो उसमें देवी जब अपनी आ, पूजा के बारे में बोलती हैं कि उनको कैसी पूजा चाहिए या क्या चाहिए या किससे वो प्रसन्न होती हैं, तो वो रात्रि को उत्सव करो, गीत गाओ, संगीत गाओ, you know वाद्य बजाओ और मेरा उत्सव मनाओ, ये देवी खुद कहती हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। इनफैक्ट मैंने प्रश्न उपनिषद में भी पढ़ा है कि ये जितनी भी ऐसी क्रियाएं जो लौकिक क्रियाएं हैं, संगीत हो गया या फिर अभिनय हो गया, नृत्य हो गया, ये रात में बहुत ज़्यादा पुण्यकारी हैं और दिन।
हम्म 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 ये सामवेद से आती हैं और सामवेद का समय इवनिंग है।
हाँ। हम्म।
तो so, वेदों में ऋग्वेद का समय सुबह का है, यजुर्वेद का मध्याह्न काल और सामवेद इवनिंग।
हाँ।
इसीलिए सब म्यूजिकल परफॉर्मेंसेस, कॉन्सर्ट सब शाम को होती हैं, क्योंकि उस समय आप रस ले सकते हैं।
जितनी होती हैं शाम को होती हैं। हम्म, रस ले सकते हैं। ये तो हमने बात की अ, हाँ, हाँ, हाँ।
इवन अयोध्या महात्म्य, मुझे अयोध्या महात्म्य ट्रांसलेट करने का भी सौभाग्य प्राप्त हुआ।
तो उसमें भी जो देवियों का वर्णन है, जो देवी, वहाँ पे भी बहुत देवी मंदिर हैं, तो वहाँ पर भी वो उत्सव मांगती हैं देवियाँ कि navratri के समय पर हमारा उत्सव करो, रात को जागो।
हम्म हम्म। अच्छा।
इसीलिए नॉर्थ इंडिया में जगराते होते हैं।
हम्म।
That is what is that, that is exactly how it is defined in our scriptures कि देवी का जगराता होता है। आप रात भर जाग के देवी की स्तुति कीजिए।
जाकर।
हम भी रात को कर रहे हैं।
<laughs> ये तो अ, अन,
ये भी मैनिफेस्ट हुआ है कि हम रात को ये बात कर रहे हैं।
हम्म, हम्म, हाँ प्लान ये तो है।
प्लान हमारा दिन में करने का था।
अ, रात में बात कर रहे हैं और किसी तरह से ये हो रही है चर्चा, उसके लिए भी मैं बहुत अपने आप को भाग्यशाली मान रहा हूँ। इसमें अनुराधा जी, ये तो हम समझ गए कि भले हमें अपने पर्सपेक्टिव से लगता हो कि हम अपनी जगह ही मना रहे हैं, हमारे यहाँ ही मनाया जाता है, या फिर बंगाल, आपने अभी garba की बात की तो सडन मुझे क्लिक हुआ कि हाँ गुजरात में भी तो मनाया जाता है।
हम्म हम्म। तो यहाँ भी जगराता होता है ना नॉर्थ इंडिया में पूरे।
हम्म।
तो नॉर्थ इंडिया में पंजाब हरियाणा में हम लोग सांझी का लगाते हैं। सांझी में जिस तरह बंगाल में नदी की मिट्टी से देवी की मूर्ति बनाई जाती है, यहाँ पर छोटे छोटे चांद सूरज से क्ले लेकर उससे देवी की मूर्ति दीवार पे बनाई जाती है और बाकी जगह पर देवी का आवाहन कलश में होता है।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
कलश में देवी को आवाहन करके बाद में नौ दिन उनकी पूजा करके बाद में विसर्जन, जहाँ पर मूर्ति बनती है वहाँ विसर्जन होता है, नहीं तो वो कलश की स्थापना नौ दिन बाद ख़त्म हो जाती है।
किया जाता है। हम्म।
तो सब जगह होता है। तेलंगाना में इतना बड़ा उत्सव होता है, उसका नाम, इनफैक्ट तेलंगाना का जो अभी स्टेट फेस्टिवल है उसका नाम है Bathukamma. Bathukamma is Navratri in there.
अच्छा।
Bathukamma मतलब अम्मा मीन्स मदर, मतलब आओ अम्मा आओ।
हम्म हम्म मदर। अच्छा।
It's literally calling the Devi.
हम्म।
और वो लोग किस तरह से बनाते हैं, वो इतने बड़े बड़े फूलों के पाइल से, अलग अलग फूल जो सीजनल फ्लावर्स हैं उनसे एक पाइल बनाते हैं, ऊपर हल्दी की गांठ रखते हैं उसमें, और you know usually महिलाएं पूजा करती हैं, उसके इर्द गिर्द फिर वैसे ही डांस होता है, डांस नाचना गाना सब होता है और फिर उसका विसर्जन होता है। ये तेलंगाना में बहुत बड़ा फेस्टिवल है। आंध्र प्रदेश में तेपोस्त तेप्पोत्सवम होता है, जब देवी को नौका विहार के लिए ले जाया जाता है और बहुत सुंदर सुंदर नौकाएं बनती हैं।
हम्म।
राजस्थान में गणगौर होता है, गणगौर भी बहुत बड़ा फेस्टिवल है राजस्थान में, वो भी navratri है।
मतलब देवी पूजा पूरे भारत में ही होती है अलग अलग रूपों में। जिस प्रकार से हम मकर संक्रांति की बात करते हैं पूरे भारत में होती है।
एक्चुअली हर फेस्टिवल, कार्तिक पूर्णिमा, माघ मेला,
हाँ हाँ। हम्म।
इवन कुंभ, हमें चार कुंभ पता है, लेकिन दक्षिण भारत में पुष्करम होता है जो हर नदी पे होता है, बेस्ड ऑन बृहस्पति की स्थिति क्या है आकाश में।
हम्म हम्म। हम्म।
तो बृहस्पति जिस जब राशि बदलते हैं तो एक अलग नदी पे जाके उसका आ, उत्सव मेला लगता है या स्नान होता है।
हम्म।
तो कोई भी उत्सव ले लीजिए, मोर और लेस पूरे भारत में मनाया जाता है और यही भारत को बांधता है।
तो हम्म इसमें अनुराधा जी ये तो समझ में आ गया हम सभी लोग मना रहे हैं। अभी जैसे कि त्योहार चल रहा है इसमें सबसे प्रामाणिक विधि क्या है देवी पूजा की? मतलब यदि जैसे हम उत्तर प्रदेश में कर रहे हैं, पश्चिम बंगाल में कर रहे हैं, तेलंगाना में कर रहे हैं, रूप थोड़े अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन कुछ तो एक कॉमन सूत्र होगा जिससे देवी माँ प्रसन्न हो रही है, या जो हमारे दर्शक हैं उनको आप बताइए कि
देखिए, शास्त्रीय विधि में जाएंगे तो अलग अलग कश्मीर की एक विधि है, केरल की एक विधि है जो उत्तर प्रदेश तक फॉलो होती है, और एक ईस्टर्न अंग की एक अलग विधि है।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
तो वो तो अब डिपेंड करता है आप किस परंपरा से आते हैं, तो आपको अपनी परंपरा फॉलो करनी होगी। लेकिन कॉमन जो बेयर मिनिमम कॉमन चीज़ें हैं कि इन नौ दिनों में हम जो हमारा एक कॉस्मिक रिदम है सृष्टि स्थिति लय का, उसको हम एक छोटे माइक्रोस्कोपिक फॉर्म में नौ दिनों में इनैक्ट करते हैं। हम देवी की मूर्ति अप, मतलब किसी ज़माने में लोग अपने हाथ से बनाते थे, आज भी कोई तो बनाता है, हम खरीद के ले आते हैं।
अच्छा। हम्म।
तो हम मिट्टी से देवी की मूर्ति बनाते हैं, नौ दिन तक उसकी पूजा करते हैं और दसवें दिन उसका विसर्जन करते हैं। तो ये एक कॉस्मिक साइकिल का रिक्रिएशन है कि आप क्रिएट करते हैं, उसका एक लाइफ टाइम है डिफाइंड, उसमें उसकी पूजा की जाती है, सेलिब्रेशन होती है और दसवें दिन उसका विसर्जन करते हैं। और ये एक बेसिक प्रोसेस फॉलो होता है। फिर regional differences, community wise differences सब में आते हैं।
हम्म।
जैसे नॉर्थ में उपवास रखा जाता है और उसका भी एक कारण है कि नॉर्थ में जो सीजनल चेंजेस हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, गर्मी सर्दी एक्सट्रीम में होती है। और ये दो जो हमारी बड़ी नवरात्रियाँ, वैसे चार नवरात्रियाँ होती हैं, जो बड़ी दो नवरात्रियाँ हैं वो हमारे सीजनल ट्रांजिशन के टाइम पे आती हैं, जब गर्मी से सर्दी आ रही होती है और जब सर्दी से गर्मी आ रही होती है।
हम्म। से गर्मी आ रही होती है।
तो वो उपवास रख के, उपवास बाकी भारत में में बहुत ज़्यादा नहीं होता, कहीं कहीं होता है लेकिन बहुत ज़्यादा प्रचलन नहीं है। लेकिन नॉर्थ इंडिया जहाँ सीजनल डिफरेंसेस बहुत एक्सट्रीम हैं, वहाँ पर उपवास होता है
जिससे कि हेल्थ हेल्थ के लिए।
हेल्थ के लिए। You are preparing your body for the coming season.
अच्छा।
कहीं ना कहीं पर जहाँ पर उस समय पर एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस आती है, वहाँ पर देवी को पहली फसल ऑफ़र की जाती है। तो रीजनल डिफरेंसेस हैं। जैसे केरल में जो दशहरे से पहले वाले तीन दिन होते हैं उसमें एक विद्यारंभम होता है या अक्षर अभ्यास बोलते हैं, जहाँ बच्चों को, जो पढ़ना शुरू करने वाले बच्चे हैं, तीन से चार साल की उम्र के बच्चे, उनको सरस्वती के मंदिर ले जाके उनको पहला अक्षर लिखवाया जाता है चावल में।
हम्म।
तो चावल की प्लेट लेके उनका हाथ पकड़कर कोई बड़ा गुरु या आचार्य या दादा दादी जो भी बड़े हैं घर के, वो बच्चे का हाथ पकड़कर उसको पहला अक्षर लिखना सिखाते हैं।
अच्छा।
वो navratri में होता है। आ,
हम्म।
तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में and some parts of Karnataka एक गोलू करके रखते हैं। वो बहुत सारी गुड़िया होती हैं जिससे कि वो पूरा कॉस्मिक एक स्फीयर बनाते हैं। स्टेप्स होते हैं, एक सीढ़ी की तरह प्लेटफॉर्म होता है, उसमें सबसे ऊपर देवी देवता होते हैं, फिर छोटे देवी देवता या जिनको यक्ष गंधर्व को कहते हैं वो होता है, फिर ह्यूमंस होते हैं, फिर एनिमल्स होते हैं, फिर बर्ड्स होते हैं, फिर डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्लावर्स होते हैं, फ्लोरा जो है हमारा, वो पूरा एक कॉस्मिक ऑर्डर डिस्प्ले करते हैं और हर घर करता है और लोग एक दूसरे के घर विजिट करते हैं वो सबकी वो डॉल्स डिस्प्ले देखने। पब्लिक डिस्प्ले भी बहुत बड़े बड़े होते हैं navratri के ड्यूरिंग। तो हर कम्युनिटी अपने अपने तरह से अपने आप को रिमाइंड करवाती है कि हम एक बहुत बड़े ब्रह्मांड का छोटा सा पार्ट हैं और हम एक बहुत बड़ी कॉस्मिक साइकिल का एक छोटा सा पार्ट हैं।
सा हिस्सा है। इसमें आ, मैं पूछने ही वाला था, मेरे मन में भी ये सवाल उठ चुका था कि विसर्जन क्यों करते हैं। जैसे अभी आ, गणपति जी का उत्सव गया, उसमें भी विसर्जन देखा, फिर अभी navratri आती है तो हम विसर्जन करते हैं।
हम्म हम्म।
और ये जो आपने इतना ब्यूटीफुल आंसर जो हमें मिला है कि जो सृष्टि है, स्थिति और उसके बाद जो लय है, उसका एक तरह से सिंबॉलिज्म है। इसमें अनुराधा जी, जैसे कि हम ये तो समझ गए कि किसी ना किसी प्रकार से हमें जो ये स्थितियां हैं जो ईश्वर ने बनाई है या देवी माँ ने बनाई है, इन स्थितियों का हम अपने जीवन में एक बार फिर से समझना चाहते हैं और उसको उस सिंबॉलिज्म के माध्यम से समझ रहे हैं, दर्शन है।
समझने से आज तो हमें समझने की आवश्यकता है, लेकिन आज से एक दो चार सीढ़ी पीढ़ी पहले आ, ये एक कांस्टेंट रिमाइंडर है कि नथिंग इज़ परमानेंट, इसे याद रखो, इसे भूलो मत।
हम्म ये रिमाइंडर है। इसके साथ साथ जैसे ही navratri आती है, पंडाल सजते हैं, पूजा होती है माता जी की, जैसे हम माता जी को घर बुलाते हैं, उनकी पूजा होती है, उसके बाद विसर्जन करते हैं, साथ में कुछ ग्रंथों का पठन पाठन भी करते हैं। आजकल जब बात होती है ग्रंथों के पठन पाठन की तो बहुत ढेर सारे रेस्ट्रिक्शंस भी बताए जाते हैं सोशल मीडिया पर कि आप ये नहीं पढ़ सकते या आप ऐसे पढ़ें या आप इतने समय तक पढ़ें, अगर आप दुर्गा सप्तशती की बात होती है आप इस तरह से पढ़ें। तो ग्रंथों को पढ़ कैसे पढ़ा जाए, या फिर क्या साल भर पढ़ना चाहिए, या फिर कुछ ग्रंथ ऐसे हैं जिनको navratri में ही पढ़ना चाहिए, या फिर अगर हम navratri में पढ़ रहे हैं तो उस, उसके लिए हमारे दर्शकों को ऐसा कुछ गाइडलाइन फॉलो करनी चाहिए कि ऐसे ही पढ़ना है?
आ, पढ़ने के बारे में तैत्तिरीय उपनिषद कहता है कि आप लाइफ में कुछ भी कर रहे हैं, दो चीज़ें अवश्य कीजिए, स्वाध्याय प्रवचन।
अच्छा।
एक तो पढ़ना, सेल्फ स्टडी, और जो आपने पढ़ा है उसे दूसरों के साथ साझा करना, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो ये नित्य नियम में आता है कि आपको डेली करना ही है।
अच्छा। नित्य प्रतिदिन।
हम्म।
हम्म।
अगर आप महाभारत पढ़ेंगे तो उसमें आपको दिखेगा कि पांडव वन में रहे, महल में रहे, वॉर में रहे, अज्ञातवास में रहे, लेकिन वो कुछ भी करते थे स्वाध्याय नहीं छोड़ा उन्होंने। नित्य का स्वाध्याय वो करते ही थे। तो स्वाध्याय एक जिसको सामान्य धर्म कहते हैं कि आपको जनरल आपकी ड्यूटी में आता है कि आपको स्वाध्याय करना ही है। और वही ग्रंथ, उसी ग्रंथ की कमेंट्रीज में हमें मिलता है कि आ, हम 25% अपने आचार्य से सीखते हैं, 25% हम अपने पीयर ग्रुप से सीखते हैं जिनके साथ हम पढ़ रहे हैं, 25% हम सेल्फ रिफ्लेक्शन से सीखते हैं, चिंतन से, और 25% कालक्रमेण, ठीक है।
हम्म। हम्म। चिंतन से। कालक्रम सिखाता है।
और कालक्रम में स्वाध्याय भी आता है, आपका अनुभव भी आता है और स्वाध्याय भी आता है।
हम्म।
और स्वाध्याय के भी आपके जीवन क्रम के साथ स्वाध्याय के मतलब बदलते जाते हैं, आपकी जीवन स्थिति के हिसाब से, जीवन की जो भी आप स्टेज पे हैं उसके हिसाब से जो आपने पढ़ा था उसका आपके ब्रह्मचारी जीवन में कुछ और अर्थ था, आपके गृहस्थ जीवन में अलग होगा, वानप्रस्थ में अलग होगा। तो ये तो पढ़ने पे आ गया, तो इसलिए पढ़ना डेली चाहिए और कोई भी पढ़ सकता है। जहाँ तक रिस्ट्रिक्शंस की बात है, हमारे पूर्वज हमसे बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट थे शायद, क्योंकि वो हर ग्रंथ में लिख गए हैं कि किसको पढ़ना चाहिए और किसको नहीं पढ़ना चाहिए।
हम्म।
जो फलश्रुति होती है उसमें यूजुअली हर ग्रंथ में ये लिखा होता है कि इस ग्रंथ को पढ़ने के फ़ायदे क्या हैं या कितनी बार पढ़ने से आपको क्या मिलेगा, किसको पढ़ना चाहिए किसको नहीं पढ़ना चाहिए, कब पढ़ना अधिक लाभकर है, कब नहीं पढ़ना चाहिए, और जितने भी नियम हैं वो उसमें लिखे रहते हैं।
हम्म। रहते हैं।
तो दुर्गा सप्तशती में भी वो लिखा है। और एक चीज़ जनरली जो सब में लिखी रहती है वो ये है कि गलती नहीं करनी चाहिए पढ़ने में, लेकिन अगर हो गई, आपका जब तक भाव सही है, देवता समझते हैं कि आपका भाव सही है।
हम्म। हम्म हम्म
गलती हो गई, जब जब आप पढ़ रहे हैं तो आपको समझ आ जाता है कि मेरे से गलत उच्चारण हुआ, या तो आप उसको उसी समय सुधार सकते हैं, और नहीं समझ में आ रहा तो अगली बार जब पढ़ें तो किसी से सीख कर उसको सुधार लें। आज की डेट में तो यूट्यूब पर ही इतना कुछ मिल जाता है कि आप उसको देख के सीख सकते हैं।
हम्म।
तो हर ग्रंथ में लिखा रहता है। तो दुर्गा सप्तशती में भी यही लिखा है कि आ, उसके दो या तीन तरह के परायण हैं। आप एक बार में अगर पूरा पढ़ सकते हैं तो वो सब श्रेष्ठ है।
आ, नहीं पढ़ सकते तो उसके तीन चरित हैं, उनको तीन दिन में पढ़ सकते हैं। अगर वो भी अधिक है तो आ, उसका एक सात दिन का क्रम है जिसमें कि पहले दिन ये पढ़िए, दूसरे दिन ये पढ़िए, उसके साथ पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर ये है पारायण के लिए, लेकिन अगर आप अध्ययन के लिए पढ़ रहे हैं तो आप रोज़ एक श्लोक, चार श्लोक, पांच श्लोक जितना पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं।
कभी भी पढ़ सकते।
आ, फिर उसमें लिखा रहता है कि आपको किस दिन पढ़ने के अधिक लाभ होंगे। जैसे देवी के स्तोत्र usually Fridays are associated with Devi, तो फ्राइडे को पढ़ने से लाभ होगा। आ, बहुत ज़्यादा नहीं रहते, इतना ही रहता है। जैसे ललिता सहस्रनाम है तो उसमें लिखा होता है कि अगर आप चैंटिंग रोज़ करें तो बेस्ट है, नहीं रोज़ कर सकते तो फ्राइडे को कर लीजिए, वो भी नहीं कर सकते तो केवल पूर्णिमा को कर लीजिए, वो भी नहीं कर सकते तो महानवमी जो कि अष्टमी या नवमी के बीच की रात होती है ड्यूरिंग navratri, उसको कर लीजिए साल में।
हम्म।
तो आप अपनी सुविधा अनुसार, अपनी इच्छा अनुसार, अपने भाव अनुसार उसको कर सकते हैं। और अगर आपको उसको साधना है तो फिर आप उसका एक हज़ार आठ जप कीजिए उतनी, लेकिन उतनी आपको अपनी कैपेसिटी बढ़ानी पड़ेगी कि आप एक बार में उस एक पोस्चर में बैठ के उसका पारायण कर सकें।
पढ़ सकते। हम्म। जाप कर पाए। हम्म।
वो कैपेसिटी धीरे धीरे बिल्ड होती है।
ठीक।
तो आ, हर ग्रंथ में लिखा रहता है कि क्या करना है क्या नहीं, तो किसी और की सुनने से अच्छा ग्रंथ की सुन लीजिए।
इससे अच्छा है ग्रंथ, हाँ, मतलब ग्रंथ में ही दिया है, आप उसके हिसाब से पालन करिए।
जी, अब बहुत लोग कहते हैं महाभारत घर में नहीं रखनी चाहिए, ये हमने कॉमनली सुना है, ठीक है, लेकिन महाभारत तो ये नहीं कहता।
लड़ाई हो जाती है। हम्म।
महाभारत अगर महाभारत ऐसा कहता तो फिर हम गीता कैसे घर में रख सकते हैं, वो भी तो महाभारत का अंग है, उसको हम सबसे बड़ा ग्रंथ कैसे कह सकते हैं अगर महाभारत घर में नहीं रखनी चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
वो भी तो युद्ध के मैदान में ही बोली गई थी, युद्ध करवाने के लिए उस योद्धा से बोली गई थी जो युद्ध नहीं करना चाह रहा था, और उसको सुनने के बाद युद्ध करके युद्ध जीतता है।
हम्म।
तो महाभारत तो ये कहता है कि सबको इसका अध्ययन करना चाहिए और इससे शिक्षा लेनी चाहिए।
शिक्षा लेनी चाहिए।
तो मेरा ऐसा मानना है, जितने ग्रंथ मुझे पढ़ने का अवसर मिला है कि सब में लिखा रहता है, तो ग्रंथ की सुन लो, फलश्रुति वाला पाठ पढ़ लो, तो उसमें आपको सब आंसर्स मिल जाएंगे।
हम्म, पता चले। साथियों, मैं आशा करता हूं कि ये podcast आपको बहुत ज्ञानवर्धक लग रहा होगा। यदि आपके कोई सुझाव हैं, चाहे विषय को लेकर या किसी गेस्ट को लेकर, तो आप हमें जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए। हम उस तरह के विषयों पर और उन तरह के गेस्ट्स को आमंत्रित करेंगे इस podcast पर। और इसके साथ साथ जो गेमिंग सेक्शन है वो केवल और केवल striking thought show YouTube channel पर जाता है, तो आप उसे सब्सक्राइब कर लें। संडे की सुबह आपको वो भी देखने को मिलेगा। और साथियों, जैसा कि मैंने बताया कि ये जो podcast है ये Shikshanam द्वारा ही संभव हो पाया है। Shikshanam पर हम अपने भारतीय दर्शनों को, उपनिषदों को और संस्कृत भाषा को बहुत अच्छे से सिखाते हैं। और एक साल के भीतर भीतर हमारे साथ सत्तर हजार से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स जुड़ चुके हैं। और इस साल तो अमेरिका में वैदिक ज्ञान के लिए भारत का सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म Shikshanam को चुना गया है। तो यदि आप sanatan dharma में रुचि रखते हैं तो आपके सीखने के लिए ये सबसे बेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। आप एक बार जरूर जुड़िए, हमारा आपको पूरा सपोर्ट रहेगा। हर एक कोर्स में हम आपको फ्री डेमो वीडियोस देते हैं, क्विजेस देते हैं, नोट्स देते हैं। साथ में हमने अनलिमिटेड लाइव सेशंस की भी व्यवस्था की है जो कुछ कोर्सेज में आ गई है, लेकिन अब सभी कोर्सेज में हम धीरे धीरे देने लगेंगे। और इसके साथ साथ आप हाइपर फिफ्टीन कूपन कोड को यूज़ कर सकते हैं, इससे आपको हर एक कोर्स पर पंद्रह परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। ये कूपन कोड केवल हमारे hyper quest की जो ऑडियंस है, जो हमें इतना प्यार देती है, उनके लिए ही है। तो Shikshanam की वेबसाइट और ऐप की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, आप एक बार जरूर जुड़ें। आइए अब podcast को आगे बढ़ाते हैं। तो जैसे अनुराधा जी आपने महाभारत की बात की, बहुत से लोग ऐसे प्रश्न करते रहते हैं कि महाभारत घर में रखेंगे लड़ाई हो जाएगी। ऐसे एक प्रश्न आता है कि गरुड़ पुराण आप उसको पढ़ेंगे तो मृत्यु के विषय आकर्षित करेंगे आपका परिवार, तो उसमें भी फलश्रुति में देखेंगे तो ऐसा कुछ नहीं है। फलश्रुति में आप पढ़ेंगे तो
गरुड़ पुराण के बारे में मैं सिर्फ इतना कहूँगी क्योंकि उसका विषय मृत्यु और मृत्यु के बाद की क्रियाएं हैं, तो अगर पॉसिबल हो तो उसको जब कभी भी आपके घर में कोई मृत्यु होती है उसके बाद वैसे भी गरुड़ पुराण पढ़ा जाता है तो उस समय पढ़ लीजिए।
हम्म। हम्म, हम्म।
या फिर जो लोग ज्योतिष को फॉलो करते हैं तो उसमें बहुत की बहुत सारी ज्योतिष से रिलेटेड बहुत सारा कंटेंट है तो पढ़ सकते हैं उसे, बट अदरवाइज कभी भी पढ़ सकते हैं।
अनुराधा जी, जैसे कि हमारे ग्रंथों की बात चल रही है और मोस्टली दुर्गा सप्तशती की बहुत बात होती है। मैं आपका podcast देखा था बियर बाइसेप्स पे रणवीर के साथ, तो वहाँ पर बात ललिता सहस्रनाम की भी हुई थी।
हम्म।
मेरे अभी पिछले कई वीडियोस में कई दर्शकों ने कमेंट किया था कि आप ललिता सहस्रनाम पे वीडियो बनाइए, शायद ब्रह्मांड पुराण में है, तो हम उस पर रिसर्च कर रहे हैं।
जी।
लेकिन आप हमारे सामने तो हम चाहेंगे कि ललिता सहस्रनाम पे बात करें। दुर्गा सप्तशती पे तो बात आपने बहुत से प्लेटफॉर्म पे की है, तो ये बताएं ये ग्रंथ क्या है?
जी जी। सो, ब्रह्मांड पुराण का जो उत्तर भाग है उसे ललिता उपाख्यान कहते हैं, जिसमें देवी के ललिता स्वरूप का वर्णन है।
अच्छा।
आ, सो पूरी कहानी सुना देती हूँ ब्रीफली।
जी।
तो सती के जाने के बाद शिवजी ध्यान में बैठ गए थे और तब तक तारकासुर का जन्म हो गया। तो तारकासुर को मारने के लिए शिवजी का पुत्र चाहिए था। अब शिवजी का पुत्र चाहिए तो उनकी पत्नी चाहिए, तो तब पार्वती का जन्म हुआ था और पार्वती ने तपस्या की थी शिवजी को पाने के लिए, लेकिन दोनों इंडिपेंडेंटली तपस्या कर रहे थे। अब वो मिलेंगे नहीं तो पुत्र कैसे होगा।
हम्म।
तो देवताओं ने कामदेव को भेजा था शिवजी की तपस्या भंग करने के लिए, लेकिन शिवजी ने कामदेव को आंख खोलते ही उनको भस्म कर दिया।
उनकी भस्म से एक आ, पुतला बनाया गया जिसमें जान फूंक दी गई। तो वो भंडासुर था। लेकिन भंडासुर ने भी बहुत तपस्या की और बहुत से वरदान ले लिए तो उसको मारना पॉसिबल नहीं था। उसको मारने के लिए कोई आदि शक्ति चाहिए थी।
जी।
तो देवताओं ने तब देवी का आवाहन किया और देवी यज्ञ कुंड से प्रक, प्रकट हुई और उनका नाम था ललिता त्रिपुर सुंदरी।
अच्छा।
तो फिर वो युद्ध होता है, मारती हैं और बहुत लंबी सारी डिस्क्रिप्शन है, उसमें नहीं जाऊंगी मैं। लेकिन आ, तो उनके इस अवतार का जिसमें उन्होंने भंडासुर का वध किया उसे ललिता देवी कहते हैं। और उनके पूरा आधे से ज़्यादा ब्रह्मांड पुराण उन्हीं का आख्यान है। उसमें श्री चक्र की आ, संरचना है पूरी, उनकी जो पूरी सेना है वो एक चक्र के रूप में है। उनका जो रथ है उसे चक्रराज कहते हैं और श्री चक्र को भी चक्रराज कहा जाता है। फिर उनके रथ के इर्द गिर्द सब योगिनियाँ बैठी हैं, पूरे बहुत सुंदर डिस्क्रिप्शन है।
अच्छा।
और पूरा जो you know जो श्री विद्या है उसका ये मेन टेक्स्ट है। आ, उसी से निकलकर उनके जो हजार नाम हैं उसका जो स्तोत्र बना उसे ललिता सहस्रनाम कहते हैं। तो सहस्त्र नामों में क्या होता है, या 108 नाम या सहस्त्र नाम जब भी होते हैं तो उसमें एक संक्षिप्त में लाइक कोडेड फॉर्म में उस देवता की पूरी कथा आ जाती है।
हम्म।
उसकी कथा, उसके स्वरूप, उसके हिडन मीनिंग्स, एसोटेरिक मीनिंग्स सब आ जाते हैं। तो इसमें भी आ, ये टोटल स्तोत्र तो 320 श्लोकों का है, जिसमें पहले पूर्व भाग में एक अगस्त्य ऋषि और हयग्रीव, विष्णु के अवतार हैं हयग्रीव, उनका एक संवाद है जिसमें अगस्त्य ऋषि हयग्रीव से प्रार्थना करते हैं कि मुझे ललिता सहस्रनाम की दीक्षा दीजिए या मुझे सिखा दीजिए।
हाँ।
वो करीब 50-60 वर्सेस हैं। Then 183 verses are about the thousand names of Lalita Tripura Sundari, and then of course there is phalashruti, rest of it, लंबी सी फलश्रुति है उसकी।
अच्छा।
Uh, तो जो ये 188 श्लोक हैं इसमें हज़ार नाम आते हैं, जिसमें uh, उनके स्थूल शरीर का वर्णन है जो बहुत सुंदर है, उनके उनसे जुड़ी हर चीज़ लाल है, उनका वर्ण लाल है, उन्होंने लाल कपड़े पहने हैं, उनकी अरुण आभा जो सुबह के सूर्य की लालिमा होती है उसकी आभा है, और पूरा उनके शरीर की उनके मुकुट से लेकर उनके नख तक की पूरी डिस्क्रिप्शन है। उसके बाद उनके सूक्ष्म शरीर की डिस्क्रिप्शन है जिसमें कि तीन कूट आते हैं, you know वाग्भव कूट आता है, मध्यम कूट आता है और shakti कूट आता है। फिर उनके सूक्ष्मतम शरीर की कुंडलिनी फॉर्म की उनकी डिस्क्रिप्शन है कि वो हमारे शरीर में ये सात चक्रों में किस फॉर्म में रहती हैं। उस सात चक्रों में अन्न की बात आती है, हमारे शरीर के अलग अलग पार्ट्स की बात आती है, हमारे रक्त की, हमारे मेदा की, हमारी अस्थियों की बात आती है। फिर ऑफ कोर्स वो उनको कि, किस तरह की भक्ति से पाया जा सकता है, किस किस तरह की भक्ति से, उसमें भक्ति मार्ग भी आता है, ज्ञान मार्ग भी आता है, समयाचार भी आता है, वामाचार भी आता है, दक्षिणाचार भी आता है और अंतर्याग आता है, बहिर्याग आता है। विभिन्न तरह से जिस तरह से उनको पाया जा सकता है, सिद्ध किया जा सकता है, वो आता है। फिर एक जर्नी है पूरी उनकी मूलाधार से लेकर सहस्त्रार की, मूलाधार से लेकर सहस्त्रार की उनकी पूरी जर्नी है, जिसमें कि वो आ, ऐसा माना जाता है कि शक्ति है वो मूलाधार में रहती हैं, शिव जो हैं वो सहस्त्रार में रहते हैं।
हाँ हाँ सहस्त्रार। सहस्त्र हम्म।
तो जो जर्नी एक ऊपर जाने की कुंडलिनी की जो जर्नी है वो देवी की जर्नी है टू मीट शिवा।
हम्म।
और इसका बहुत सुंदर वर्णन हमें आदि शंकराचार्य जी ने सौंदर्य लहरी में दिया है।
हाँ सौंदर्य लहरी।
उन सौंदर्य लहरी में उन्होंने ये जर्नी भी बताई है नीचे से ऊपर की और ऊपर से नीचे की भी, कि जब वो ऊपर पहुंचकर उन दोनों का मिलन होता है तब अमृत वर्षा होती है, तब आपका आपकी अमृत वर्षा ऊपर से नीचे होती है। तो इसको बहुत सिंपल भाषा में बोलूँ तो जो हमारा एफर्ट है या जो हमारा कर्म है, जो जिससे हम ऊपर उठने की कोशिश करते हैं, जो हमारा एफर्ट है वो सारा नीचे से ऊपर जाने का, और जब कृपा होती है तो ऊपर से नीचे बरसता है। तो ये समेशन है उस जर्नी का पूरा। तो ये हमें ललिता सहस्त्रनाम में मिलता है। और भी बहुत सारे आ, आ, स्तोत्र हैं जो ललिता त्रिपुर सुंदरी को, जिन्हें राज राजेश्वरी ललिता त्रिपुर सुंदरी पूरे नाम से कहा जाता है। She is also the third of the dash महाविद्यास।
हम्म।
तो उनके बारे में ललिता स्तव रत्न है, ललिता त्रिशती है, ऐसे बहुत सारे हैं, लेकिन ललिता सहस्रनाम शायद सबसे पॉपुलर है और दक्षिण भारत में तो आई थिंक हर घर में रोज़ पढ़ा जाता है।
और इसमें सौंदर्य लहरी भी उन पर ही है।
सौंदर्य लहरी भी उन पर ही है।
अच्छा, और इसमें अनुराधा जी जो आप विभिन्न मार्गों के साथ ये दक्षिणाचार्य, वामाचार्य, ये इस इस पर कुछ बता सकते हैं क्या?
हम्म।
ये कौन से मार्ग हैं? क्योंकि हम तो भक्ति ज्ञान और कर्म मार्ग पर ज़्यादा चर्चा करते हैं।
हम्म।
जैसे अभी मैं कश्मीर शैविज़्म, कश्मीर शैव दर्शन को पढ़ रहा हूँ, तो वहाँ पर भी ऐसे बहुत से शब्द आते हैं। पता नहीं आप ये कैसे परसीव करेंगी, क्योंकि अभी सोशल मीडिया पे बहुत जगह मैं देखता हूँ कुंडलिनी जग जग रही है तो वो उछलने लगते हैं, तो फिर वो मुझे समझ नहीं आता है कि क्या बातें हैं, क्योंकि कभी कोई खेचरी की बात कर रहा, गोचरी, और जब मैं दर्शन पढ़ता हूँ या कश्मीरी शैविज़्म पढ़ता हूँ, और ये भी एक कोइंसिडेंस है कि क्या है कि शाक्त दर्शन भी कश्मीर में काफ़ी अच्छे से डेवलप हुआ है, तो खेचरी गोचरी की वहाँ मैं दार्शनिक परिभाषा पढ़ता हूँ कि खेचरी जो आकाशीय शक्ति है वामेश्वरी की आकाश में, या गोचरी जो है जो आपके अंदर के अंतःकरण की शक्ति है, दिक्चरी जो आपकी इंद्रियों की शक्ति है।
जो आपको जीव में फंसाई हुई है। तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि ये जो कुंडलिनी की जो बात हुई, और इसमें तो आदि शंकराचार्य जी भी बात कर रहे हैं, आप जैसा बता रही हैं, तो ये ये दर्शन ही है कि सच में इस तरह की कोई शक्तियाँ मतलब जिस प्रकार से सोशल मीडिया पे दिखाते हैं कुंडलिनी जागृति का एक आश्रम है, वहाँ पे आप कुंडलिनी अपनी जगह लीजिए या फिर इस तरह से।
हम्म, हम्म, हम्म। देखिए, कोई दूसरा आपकी कुंडलिनी जगा सकता है ऐसा तो मुझे नहीं लगता।
जी।
मतलब ये मेरा मानना है कि कोई दूसरा, आप खुद से जगा सकते हैं और जिनकी कुंडलिनी जागृत होगी वो सोशल मीडिया पे शायद हमें नहीं मिलेंगे।
हाँ, हाँ। हम्म। हम्म, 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 नहीं मिलेंगे क्योंकि अगर दर, हम
आ, और जिनकी हुई भी होगी, अगर वो सोशल मीडिया पे आएंगे भी तो वो इस तरह की बात शायद नहीं करेंगे, आ, क्योंकि वो एक बहुत इंटेंस और बहुत ब्लिसफुल एक्सपीरियंस है जिसको शब्दों में व्यक्त करना इम्पॉसिबल है।
नहीं करेंगे।
आदि शंकराचार्य भी सबसे पहले ही श्लोक में सौंदर्य लहरी के ये कहते हैं कि मैं डिफाइन कैसे करूं, you know you have to give me वाक shakti to do this.
हम्म।
वो कितने श्लोकों में वाक शक्ति मांगते हैं कि ये जो तुमने मुझे एक्सपीरियंस दिया है उसको डिस्क्राइब करने की वाक शक्ति भी दो।
वाक शक्ति होता है। हम्म।
जबकि वो बहुत, मतलब मैंने जितना काव्य पढ़ा है उससे सुंदर काव्य कोई है नहीं, इतना सुंदर काव्य है वो। आ, उसमें देवी के इतने प्रकार हैं, वो नवरस को इतने अच्छे से डिफाइन करते हैं कि नवरस कहाँ से आए। जब देवी ने माधुर्य भाव से शिव को देखा तो माधुर्य भाव आया, जब उन्होंने रोष से गंगा को देखा तो रोष भाव आया, जब उन्होंने मुझे करुणा से देखा तो करुणा भाव आया, जब वो अपनी सखियों के साथ हास परिहास कर रही हैं तो हास्य आया, जब वो आ, शिव के आ, प्रसंग सुन रही हैं तो वहाँ से आश्चर्य भाव आया।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे इतनी सुंदर तरीके से उन्होंने सब डिफाइन किया है, लेकिन फिर भी जो आ, जो आंतरिक अनुभव हैं उनको शब्दों में ढाल पाना पॉसिबल नहीं है क्योंकि शब्द सीमित हैं।
हम्म।
अनुभव, जो अनुभव मैं आपसे शेयर कर सकती हूँ वो एक बहुत लिमिटेड फॉर्म में शेयर कर सकती हूँ। और मुझे ऐसा, मतलब ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि जो आपके बहुत सेक्रेड एक्सपीरियंसेस होते हैं वो कोई भी जेन्युइन एक्सपीरियंस पब्लिक डोमेन में शेयर नहीं होता, होना नहीं चाहिए।
आपने जैसे बताया, और मैंने जो आपका पिछला आ, मतलब रणवीर का ही जो podcast देखा उसमें आपने कई एक्सपीरियंस अपने बताए हैं। आपने अयोध्या का अपना एक्सपीरियंस बहुत अच्छे से शेयर किया था, मैं अयोध्या का ही हूँ, तो जब आप बता रही थी मैंने आपको बुलाया ही इसलिए है, ऐसा नहीं है कि मैं मतलब बस podcast हुआ है तो मुझे बुलाना है, क्योंकि आपने अयोध्या का जिस प्रकार से बताया, और मैं अयोध्या में हूँ, अयोध्या के कई मंदिरों में गया हूँ, लेकिन जिस प्रकार से हनुमानगढ़ी में मेरे आंसू निकलने लगते हैं और जिस प्रकार से भाव विह्वल हम हो जाते हैं, मतलब खड़े खड़े आंसू गिरते हैं उस जगह पर।
जी। हम्म
और आपने बताया कि ये शेयर नहीं करना चाहिए इस तरह से। ये जो भाव हैं जो कुछ मंदिरों में ही
नहीं, ये भाव शेयर कर सकते हैं बिकॉज these आर, आप खड़े, आप पब्लिक में खड़े होके आपके आंसू निकल रहे हैं, आपके आसपास वालों, ये बहुत लौकिक हैं, ये भावुक हैं, लौकिक हैं, भाव के लेवल पे हैं।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। लौकिक है। भावुक है।
वो जो हम एक्सपीरियंस बात कर रहे हैं वो अगर आपको होगा तो आप डिफाइन करने की हाल, इसको कबीर गूंगे के, गूंगे केरी सरकरा बोलते हैं कि गूंगे के मुंह में शक्कर रखी है, वो कैसे बताए तुम्हें,
हम्म। हम्म। पता ही नहीं पड़ेगा। इसीलिए जैसे कि आ, मैं भी जब दर्शनों का अध्ययन करता हूँ तो दर्शन शब्द ही है दर्शन करना, उसमें बताने जैसा कुछ है नहीं।
है नहीं।
और दर्शन में जितना भी स्ट्रक्चर बनाया जाता है और जितने भी आचार्यों से मैं मिला हूँ वो बताते हैं कि ये स्ट्रक्चर में फंसे रहना ही नहीं है, क्योंकि दर्शन नाम है, फिलॉसफी नहीं है कि आप उसको बस पढ़ रहे हैं और उस पर सोच विचार रहे हैं। दर्शन नाम ही इसलिए कि आप
इसीलिए कहते हैं कि साधना में जाओ।
हम्म।
तो जब आप साधना में जाओगे तो ये सब निरर्थक लगने लगेगा। ये हम अभी बहुत उन लोगों के लिए बात कर रहे हैं जो इस पथ पे चलना चाहते हैं या अभी चलने की इच्छा रखते हैं लेकिन नहीं जानते कैसे जाना है, तो उनके लिए हम कुछ पाथ बोल रहे हैं। लेकिन ultimately you have to leave all this. It's like जब हम बचपन में स्कूल में ए बी सी डी पढ़ते थे तो बहुत मेहनत लगती थी याद रखने के लिए कि ए के, ए के बाद बी, बी के बाद सी, लेकिन at some point in time वो सब भूल गया। अब हम it becomes a part of you. इसी तरह साधना पथ में भी शुरू में आप तंत्र मंत्र यंत्र सब करेंगे, लेकिन at some point in time वो सब छूट जाएगा या वो आपके, वो आप में निहित हो जाएगा कि अब आप you know एक सौंदर्य लहरी का ही बहुत सुंदर श्लोक है जिसमें वो आ, आदि शंकराचार्य देवी से कहते हैं कि मुझे इस स्थिति में ले जाओ कि मेरे you know जपोह जल्पह, जल्पह मतलब जो हम फालतू की गॉसिप चैटरिंग करते हैं, मेरे मुंह से जो भी शब्द निकले वो जप हो जाए, मेरे मैं हाथ हिलाऊं तो वो नमन हो जाए, हाँ मैं सांस लूं तो वो एक आहुति, मैं खाना भी खाऊं तो वो तुम्हारे लिए आहुति हो जाए, मतलब मैं जो भी करूं वो तुम्हारे लिए हो जाए, हाँ वो स्वतः हो जाए, मतलब वो मुझे करना नहीं पड़े, एफर्टलेसनेस आ जाए।
हम्म। छूट जाएगा, वो तो समर्पित हो जाए। हम्म। हम्म।
तो एक स्टेज पे जाके सब में वो एफर्टलेसनेस आ जाएगी, फिर आपको बाहर कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं रह जाएगी। पर जब तक वो एफर्टलेसनेस नहीं आती है तब तक आपको प्रयास करना पड़ेगा।
और हम अब आदि शंकराचार्य जी की बात हो रही है और किस प्रकार से वो इतने शुष्क दर्शन के साथ आगे बढ़ते हैं, अद्वैत के भाव से बढ़ते हैं और मायावाद की बात करते हैं, इल्यूजन्स की बात करते हैं, और भक्ति मार्ग को भी कहीं ना कहीं उन्होंने उतना, जैसे ज्ञान मार्ग को जब बात करते हैं तो कर्म मार्ग और भक्ति मार्ग की इतनी बात नहीं करते, लेकिन at the end of his life बाद में उन्होंने उपासना मार्ग में, भक्ति मार्ग में बहुत अच्छी अच्छी रचनाएं की हैं। और जैसे
देखिए जो सगुण, सगुण वर्शिप है, सगुन पूजा है, वो एक सीढ़ी है निर्गुण तक जाने की। उसमें मैं उससे भी आदि शंकराचार्य जी से भी उन पे तो बहुत विवेचन हुआ है, लेकिन मुझे कबीर की पोइट्री में वो मिलता है। सो कबीर डेफिनेटली किसी समय पर शाक्त रहे थे, क्योंकि उनकी जो वो टर्म्स यूज़ करते हैं उन्मनी और ये सब, वो शाक्त में आता है। Unmani is a state somewhere here between this and Sahasrara. तो उसमें बहुत सारा वो वर्णन करते हैं, लेकिन end of life he says नारदी भक्ति मगन शरीरा। तो नारद भक्ति, इनफैक्ट कबीर पढ़ने के बाद फिर मैंने नारद भक्ति सूत्र पढ़ा।
हाँ।
तो नारद भक्ति सूत्र जो कहता है वो कहता है कि आप एक मार्ग पर चल ही नहीं सकते। अगर आपको भक्ति मार्ग पे जाना है तो भक्ति जिसकी कर रहे हैं उसका ज्ञान तो होना चाहिए ना। बिना ज्ञान के आप भक्ति कैसे करेंगे? अगर मुझे आपके बारे में कुछ ज्ञान है तभी मैं आपकी भक्ति कर सकती हूँ, ठीक है।
हम्म। हम्म तभी मैं भक्ति करता हूँ। हम्म।
और फिर भक्ति करने के लिए कुछ तो कर्म करना पड़ेगा।
हम्म।
तो ये तीनों मार्ग साथ में चलते हैं।
साथ में।
ये हो सकता है कि आपकी शुरुआत एक से हो, लेकिन अल्टीमेटली तीनों आएंगे ही।
हम्म। आएंगे ही।
अगर आप किसी की भक्ति करते जाएंगे तो उसका ज्ञान भी आपके पास आएगा और वो कर्म के थ्रू ही आएगा।
हम्म।
और अगर आप कर्म करते जाएंगे तब भी आपके पास बाकी दोनों आएंगे।
जग हम्म।
और बहुत सुंदर इसका, इसकी एक कमेंट्री है, आई थिंक ओशो की कमेंट्री है। उसने बोला था कि प्रयाग में जहाँ तीन नदियाँ मिलती हैं वो ज्ञान, भक्ति और कर्म मार्ग है। तो उसमें सरस्वती ज्ञान है जो दिखाई नहीं देती, ज्ञान दिखाई नहीं देता।
बहुत खूबसूरत। हम्म। हम्म।
और यमुना जो है वो भक्ति है, थोड़ी दिखती है थोड़ी नहीं दिखती है। और गंगा कर्म है जो दिखता है।
दिखता है कर्म की तरह। इसमें ये भी एक सुंदर थॉट है, मैंने उपनिषद में ही, किसी उपनिषद की कमेंट्री में ही पढ़ा था कि तीनों के समन्वय से ही ईश्वर प्राप्त होते हैं या मोक्ष प्राप्त होता है, या आपको उस प्रकार की विद्या प्राप्त होती है। यदि आप किसी एक में फंसते हैं, जैसे ज्ञान में जाते हैं तो आप अहंकार में जाएंगे, जैसे रावण को हो गया, या फिर जो ज्ञानी हो जाता है, या फिर अगर के
हम्म, हम्म। ज्ञान का अहंकार खोना तो सबसे मुश्किल है।
सबसे ज़्यादा, क्योंकि वो तो बहुत बड़ा हो गया, उसमें भी एक जिसके पास ज्ञान नहीं है केवल भक्ति पे चल रहा है, क्योंकि जो बिना ज्ञान के भक्ति पे चल रहा है, जैसे आपने बोला भक्ति जिसकी कर रहा है उसका ज्ञान तो होना चाहिए, जो बिना ज्ञान के कर रहा है यानी वो अंधविश्वास और सुपरस्टिशन में बहुत ज़्यादा जा रहा है।
हम्म हम्म।
और जो केवल कर्म कर रहा है, जिसको ना ज्ञान है और ना भक्ति है, तो वो तो रोबोट ही हो गया है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए उपनिषद उपनिषद भी ये कहते हैं कि ज्ञान मार्ग, कर्म मार्ग और भक्ति मार्ग तीनों के समन्वय से ही आगे बढ़ पाएगा।
समन्वय से ही चलता है, बिल्कुल।
podcast के हम अंत की तरफ आ गए हैं। अनुराधा जी, आपने समय दिया, इसमें अंत मैं इसी से करूंगा। आज देश में जैसी स्थिति है, हम navratri मना रहे हैं, अभी बहुत ढेर सारे इंसिडेंट्स हो गए हमारे देश में पिछले समय में, और अभी भी बहुत से रिपोर्ट होते हैं, बहुत से नहीं होते हैं। मोस्टली आप देखेंगे कि अब चूंकि देश में कुछ भी खराब होता है तो सबसे पहले ये बोला जाता है कि ऐसी स्थिति हुई, देखिए देवी की पूजा करते हैं लेकिन ऐसा भी काम, गलत काम कर दिए। तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि ये जो कहना, ये तो गलत है ही किसी भी दृष्टिकोण से कि देवी, हम रेप करने वाला तो देवी मानता होगा तो क्यों ही करेगा, तो देवी की जो पूजा है इसको हम सामाजिक स्तर पर कैसे देखें? हम अपने आ, किस तरह से, क्योंकि देवी की पूजा यदि किसी देश में हो रही है और किसी सभ्यता में हमें इस तरह से दिखती नहीं है।
हम्म, हम्म।
हम जहाँ पर बोला जा रहा है कि जहाँ पर नारियों की पूजा होती है रमनते तत्र देवता, इस तरह की बातें हो रही हैं और फिर समाज में हमें ऐसी दिखती हैं, तो कहाँ पे ये खाई आ गई है, क्या चीज़ हम भूल गए हैं?
हमारा अज्ञान है। दो, एक तो देवी के उपासक बहुत कम बचे हैं, और मैं उपासक में उसको नहीं काउंट कर रही जो बहुत सुंदर पंडाल लगा के नौ दिन पार्टी करता है। वो भी एक समस्या है कि हम पंडाल लगा के उसको हम पार्टी प्लेस बना देते हैं देवी के नाम पे। तो जो देवी का सही उपासक है वो तो स्त्री को गलत दृष्टि से देख ही नहीं सकता, वो पॉसिबल ही नहीं है अगर आप सही उपासक हैं। दूसरा जो ये नैरेटिव है कि देवी, एक तरफ देवी की उपासना होती है, दूसरी तरफ दुष्कर्म होते हैं, तो आई थिंक किसी ना किसी सनातनी को ये अपने ऊपर लेके ये एक सर्वे या एक एनालिसिस, डेटा एनालिसिस करना चाहिए कि जितने भी ये दुष्कर्म करने वाले हैं उसमें से क्या कोई देवी उपासक है।
हम्म।
जस्ट बिकॉज हम इस देश में रहते हैं इसका मतलब ये नहीं हर कोई देवी उपासक है। और आ, मुझे नहीं लगता कोई भी देवी उपासक निकलेगा जो किसी भी महिला के साथ कोई बहुत बड़ा दुष्कर्म, ये हो सकता है लड़ाई झगड़ा हो सकता है, लेकिन दुष्कर्म कोई करेगा मुझे नहीं लगता। तीसरा, हमें देवी को अपने जीवन में इस तरह से लाना होगा कि हमें ये मानना होगा कि देवी, स्पेशली फॉर मेन, कि देवी आपके जीवन में आपकी माँ के रूप में आती है, आपकी बहन के रूप में आती है, आपकी पत्नी के रूप में आती है, आपकी बेटी के रूप में आती है। आपको उनका ध्यान रखना है। और सबसे बड़े हमारे हमारे तो इतिहास में, रामायण में और महाभारत में युद्ध हुए ही स्त्री के सम्मान के लिए हैं। दोनों हमारे जो सबसे बड़े इतिहास हैं या हमारी सबसे बड़ी कथाएं जो आई थिंक हर किसी को पता है, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ आप क्या रिलीजन फॉलो करते हैं, महाभारत रामायण की बेसिक स्टोरी तो सबको पता है। वहाँ पर दोनों में युद्ध, तो ये वो जगह है जहाँ नारी के सम्मान के लिए बड़े से बड़े युद्ध लड़े गए। तो आज हम नारी का सम्मान क्यों नहीं कर रहे हैं और क्या उसमें नारी का भी कोई दोष है, ये भी हमें देखना होगा। या आ, समाज में कहाँ से ये कुकृतियाँ आ रही हैं। मुझे लगता है अगर हम अपने आसपास की महिलाओं का सम्मान करना शुरू करेंगे तो धीरे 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 ये बैलेंस फिर से वापस आएगा।
क्योंकि इसमें आपने सही कहा, हम अपना कैसे करते हैं, क्योंकि इसमें जे कृष्णमूर्ति जी भी यही बोलते हैं कि जो इंडिविजुअल लेवल पे ह्यूमन कर रहा है वो पूरी सोसाइटी, पूरे ह्यूमन काइंड में दिखता है। अगर आप इंडिविजुअल लेवल में जो परिवार में कर रहे हैं, यदि आप परिवार में किसी महिला को तथा ब्रह्मांडे,
यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे, तो अगर आप, और हम individually, maybe this is what your listeners can take away, कि जब हम इंडिविजुअली कोई काम सही करते हैं, ये मत सोचिए कि मेरे अकेले के करने से क्या होगा।
क्योंकि आपको देख के कितने लोग इंस्पायर हो रहे हैं आपको पता भी नहीं चलता है। आपको बहुत कुछ लोग सक्सेसफुल हो जाते हैं, विजुअली ज़्यादा विजिबल होते हैं, लेकिन हर किसी का के अच्छे व्यवहार का आ, उस तुलसी रामायण में राम राज्य की डिस्क्रिप्शन बहुत सुंदर है।
हम्म हम्म।
जब वो कहते हैं राम राज्य का बात है जब हर कोई अपना वर्णाश्रम धर्म निभाता है, जब राजा निभाता है खाली तब नहीं, जब हर कोई अपना अपना मतलब आप जिस स्टेज पे हैं उस स्टेज पे लाइफ के और जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें जब आप अपना अपने धर्म को ऊपर रखते हैं, अप, अपना धर्म के अकॉर्डिंग काम करते हैं तो राम राज्य आता है।
निभाता है। हम्म।
उसी तरह इंडिविजुअली हम हम लोग दूसरे से एक्सपेक्ट करते हैं सब कुछ करें, हमसे मत एक्सपेक्ट करो कुछ भी। तो बात हमें खुद से शुरू करनी पड़ेगी।
शुरू करनी पड़ेगी। क्योंकि आज तो सब हर चीज़ में गवर्नमेंट कर दे, ये कर दे, हर चीज़ में हम दूसरे को देखते हैं। इनफैक्ट इसमें भी हर चीज़ में हम भगवान के भी भरोसे बहुत ज़्यादा हो जाते हैं कभी कभी कि भगवान आके करेंगे। तो ये तो बहुत अच्छी बात आपने कही कि
मैं बहुत सिंपल सा एक एग्जांपल देती हूँ कि अगर दो छोटे बच्चे हैं टॉडलर्स, एक उठ के प्रयास कर रहा है चलने का और एक बैठा हुआ सोच रहा है कि कोई मुझे हाथ देगा तो मैं उठ के चलूँगा, आप किसकी मदद करेंगे?
हम्म जो प्रयास कर रहा है।
जो प्रयास कर रहा है। तो भगवान भी वही देखता है कि जो प्रयास कर रहा है मैं उसका हाथ पकड़ लूँगा, जो सोच रहा है बैठा वो सोचता रहेगा।
हम्म। सही में जैसे आपने बच्चों का एग्जाम्पल दिया तो सही में अगर किसी के दो बच्चे हों और एक बच्चा अपने आप से खुद ही रोज़ मेहनत करता हो, रोज़ अपने कपड़े अपने बैग खुद लगा लेता हो और खुद से पढ़ाई करता हो, तो वो जब कोई डिमांड करेगा माँ बाप से तो माँ बाप उसको डिनाई नहीं कर पाएंगे।
हम्म।
लेकिन जो बच्चा बहुत जिद्दी है, रोज़ ही डिमांड करता है उस, उस उसको तो ये हम अपने व्यवहार में भी देखते हैं।
आप अपने आसपास में देखेंगे आपसे जितने छोटे लोग हैं, आपके जूनियर्स हैं कॉलेज में या कुछ, जो प्रयास कर रहा है आपकी इच्छा होती है मैं इसकी हेल्प करूं।
हम्म।
जो एंटाइटल्ड फॉर्म में आपके पास आता है कि अरे तुम्हारी it's your responsibility to help me, you don't feel like helping them.
हम्म। सही। तो अनुराधा जी आपसे जुड़ के आ, हमारी टीम को भी और दर्शकों को भी बहुत कुछ सीखने को मिला है और मेरी यही कामना रहेगी कि navratri में माँ आप पर भी कृपा करें और हम सब पर कृपा करें। इसी के साथ इस podcast को यहीं पर समाप्त करेंगे और आपका जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद इतनी देर रात तक एकदम शॉर्ट नोटिस पे इसको रिकॉर्ड करने के लिए।
जी जी। नहीं नहीं, आपने जिस स्थिति में समय दिया है वो हमारे लिए बहुत बड़ी बात है।